हेलो व्यूअर्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel learning for success में। और आज की ये वीडियो उन सभी कैंडिडेट्स के लिए इम्पोर्टेंट है जिनका भी लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी टेस्ट यानी कि एलपीटी होने वाला है। तो प्लीज़ इस वीडियो को लास्ट तक देखें, जिससे कि आपको एलपीटी से रिलेटेड जितनी भी क्वेरीज़ हैं, जितने भी सवाल हैं, वो सारे क्लियर हो जाएंगे। और अगर आपका एलपीटी होने वाला है तो आप उसकी प्रिपरेशन के लिए स्टार्ट कर देंगे, क्योंकि अभी काफ़ी टाइम है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होने में। तो जिनका भी जो भी उनकी लोकल लैंग्वेज है या जहाँ से भी उन्होंने अप्लाई किया है, तो वहाँ की लैंग्वेज को अगर वो नहीं आती उनको, तो फिर वो उसको सीखना स्टार्ट कर देंगे। तो प्लीज़ इस वीडियो को लास्ट तक देखें और अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें। साथ ही ऐसी बहुत सारी अपडेट्स जानने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो बेसिकली क्लर्क में जो होता है ये एल बी एल पी टी यानी कि लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी टेस्ट होता है और ये उन सभी कैंडिडेट्स को देना होता है उस लैंग्वेज का जिन्होंने भी जिस स्टेट से अप्लाई किया होता है। तो ये एक फॉर्मेलिटी होती है, ये सिर्फ ये जानने के लिए होता है कि अगर आपको वहाँ की ब्रांचेस में जो है पोस्टिंग दी जाती है तो आपको वहाँ की लोकल लैंग्वेज आती है या नहीं, क्योंकि सभी कस्टमर्स को इंग्लिश नहीं आती है। तो मोस्टली पीपल क्या कुछ लोग जो हैं वो आ, वहाँ की लोकल लैंग्वेज में भी बात करते हैं, लिखते हैं। तो इसीलिए आपको जो है वहाँ की लोकल लैंग्वेज जो है वो पढ़नी भी आनी चाहिए, बोलनी भी आनी चाहिए और लिखनी भी आनी चाहिए। तो इसी को जानने के लिए जो होता है एक लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी टेस्ट होता है। तो अगर हम बात करें तो इसके लिए आपको जो है बेसिक नॉलेज चाहिए होती है। अगर आपको बेसिक नॉलेज या फिर कहें अगर आपको वहाँ की फोर्टी परसेंट जो है लैंग्वेज भी आती है, जिस भी लैंग्वेज के लिए आप, जिस भी स्टेट के लिए आपने जो है अप्लाई किया और जो भी वहाँ की लोकल लैंग्वेज है, अगर आपको वो फोर्टी परसेंट भी आती है, आप उसे बोल सकते हो, लिख सकते हो और साथ ही पढ़ सकते हो, तो फिर आपको जो है एलपीटी में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। क्योंकि एलपीटी जो होता है वो सिर्फ ये बेसिक नॉलेज आपकी जानने के लिए होता है, बहुत ज़्यादा जो टफ लेवल का होता है वो नहीं होता है। बहुत ही सिंपल होता है, बहुत ही इजी जो है क्वेश्चंस जो है आपसे पूछे जा सकते हैं। कभी आपसे न्यूज़पेपर पढ़वाया जा सकता है या फिर आपको कुछ सेंटेंसेस दिए जा सकते हैं लोकल लैंग्वेज में, उनको आपको जो भी लैंग्वेज है हिंदी या इंग्लिश आपको उसमें लिखना होगा। लेकिन एलपीटी उन जो है कैंडिडेट्स को देना होता है अगर वो किसी और लैंग्वेज से हैं और किसी और स्टेट में अप्लाई कर रहे हैं तो उनके लिए ये थोड़ा इम्पोर्टेंट हो जाता है। अगर आपने टेंथ क्लास तक टेंथ तक, ट्वेल्थ तक या किसी भी स्कूल में, किसी स्कूल की किसी भी क्लास में अगर आपने ये सब्जेक्ट जो है पढ़ा है या कॉलेज में कभी पढ़ा है तो फिर आपके जो एलपीटी होने के चांसेस होते हैं वो काफ़ी कम हो जाते हैं। क्योंकि उनको पता है आपके पास एक प्रूफ है, आपकी मार्कशीट में कहीं पर मेंशन होता है कि आपने ये सब्जेक्ट जो है वो इस क्लास तक या इस टाइम पर पढ़ा है। तो आपका जो एलपीटी होता है उसके होने के चांसेस काफ़ी कम हो जाते हैं। लेकिन अगर आप किसी और स्टेट से हैं और किसी दूसरे स्टेट में अप्लाई कर रहे हैं तो फिर आपको जो है एलपीटी लेना जो है वो थोड़ा सा इम्पोर्टेंट हो जाता है। तो अगर आप किसी और लैंग्वेज किसी और स्टेट से जिससे आप बिलोंग करते हैं उसके अलावा किसी और स्टेट में आपने अप्लाई किया है, आपका सिलेक्शन हो गया है वहाँ से, तो आपको वहाँ की लोकल लैंग्वेज आनी चाहिए। अगर आपको नहीं आती है तो आप उसे सीखना स्टार्ट कर दें, क्योंकि अभी आपके पास डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए काफ़ी टाइम है। Not all banks conduct LPT. देखिए, सभी बैंक्स जो हैं वो एलपीटी नहीं करवाते हैं। ये डिपेंड करता है बैंक पर, ये डिपेंड करता है आपके रीजनल ऑफिस या जोनल ऑफिस पर कि वो आपका जो है एलपीटी लेते हैं या नहीं लेते। क्योंकि अगर हम देखें तो सभी बैंक्स जो हैं वो लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी टेस्ट नहीं लेते हैं। और साथ ही ये भी देखा जाता है कि आपने वो सब्जेक्ट किसी क्लास में पढ़ा है या नहीं पढ़ा है। तो जो है अगर आपको आ, पता है कि आप ये टेस्ट जो है वो क्वालिफाई कर सकते हैं तो तो आपको कोई टेंशन लेने की बात नहीं है। लेकिन अगर आपको वहाँ की लोकल लैंग्वेज में थोड़ा सा भी डाउट है तो प्लीज़ थोड़ा बहुत पढ़ना स्टार्ट कर दें। उसके अलावा जो है इसमें कोई बहुत बड़ा जो है आपको पढ़ाई नहीं करनी है। बहुत ही सिंपल लेवल का होता है, इजी लेवल का, और आप इजीली क्वालिफाई कर लेंगे अगर आप थोड़ा सा भी इसके लिए पढ़ लेते हैं तो। काफ़ी सारे बैंक्स थे, जैसे पीएनबी थे, यूनियन बैंक थे, उनके सभी जो हैं रीजनल ऑफिस या जोनल ऑफिसेस ने अपने कैंडिडेट्स का लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी टेस्ट जो है वो नहीं लिया है। नेक्स्ट है, if you get fail in LPT. अगर आप जो है एलपीटी में फ़ेल हो जाते हो, यानी कि अगर आपके बैंक ने आपका लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी टेस्ट लिया और आप उसको क्वालिफाई नहीं कर पाए, तो फिर आपको जो है वो टाइम देते हैं। आपको थ्री मंथ्स दिए जाते हैं, फोर मंथ्स दिए जाते हैं, सिक्स मंथ दिए जाते हैं, और उस सिक्स मंथ के बाद जो है आपको आपका फिर से एलपीटी लिया जाता है। और उस एलपीटी टेस्ट में अगर आप क्लियर नहीं कर पाते, अगर आप उसको क्वालिफाई नहीं कर पाते, तो वो जो है आपका जो जॉब है, जो ज्वाइनिंग है, उसको वो कैंसिल कर सकते हैं, आपको डिसक्वालीफाई कर सकते हैं। तो अगर आपके पास अगर आप एलपीटी में यानी कि फ़ेल हो जाते हैं या उसको क्लियर नहीं कर पाते हैं तो टेंशन लेने वाली बात नहीं है, आपको एक्स्ट्रा टाइम भी दिया जाएगा जिससे कि आप उस लैंग्वेज को सीखें, उसको बोलना सीखें, उसे पढ़ना सीखें, उसे लिखना सीखें, ताकि जब दोबारा आपका लैंग्वेज Proficiency Test हो तो आप उसको क्लियर कर पाएँ। तो एलपीटी से आपको बहुत ज़्यादा डरने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपने किसी और स्टेट से अप्लाई किया है तो आप उसे पढ़ने लग जाएं, और अगर आपको वहाँ की लोकल लैंग्वेज या जहाँ से भी आपने अप्लाई किया है वहाँ की लोकल लैंग्वेज अगर आपको आती है तो फिर आपको एलपीटी की शायद ज़रूरत ही ना पड़े। और अगर आप एलपीटी में फ़ेल भी हो जाते हैं तब भी कोई टेंशन वाली बात नहीं है, क्योंकि आपको एक्स्ट्रा टाइम मिलेगा जिससे कि आप आराम से उस लैंग्वेज को पढ़ सकते हैं। और साथ ही बैंक में जब आप जॉब करेंगे तो आपको वहाँ से डेली कस्टमर्स के साथ इंटरेक्शन होगा, आपको लोकल लैंग्वेज बोलने को भी मिलेगी, देखने को, को भी मिलेगी, पढ़ने को भी मिलेगी। तो इसलिए आपका जो है अपने आप जो है वो लोकल लैंग्वेज आपको वहाँ की आने लग जाएगी। तो अगर आपको थर्टी फोर्टी परसेंट भी लोकल लैंग्वेज आती है तो आप एलपीटी ईजीली क्लियर कर लोगे अगर आपका बैंक जो है एलपीटी कंडक्ट करवाता है। सो गाइस, वो थी, ये थी important information language Proficiency Test को लेकर जो मैंने अभी आपके साथ शेयर की। अगर आपके लिए ये वीडियो इम्पोर्टेंट हो, आपके लिए हेल्पफुल रही हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। साथ ही ऐसी बहुत सारी अपडेट्स जानने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। And thanks for watching.